नमस्कार, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम करेले का अचार बनाएँगे, लेकिन हम बिल्कुल ही अलग तरह से बनाएँगे। अगर आप इस तरह से करेले का अचार बनाते हैं तो आप पूरे साल जो है भरवे करेले का मज़ा ले सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि इसमें कौन-कौन सी सामग्री लगेगी। मगर उससे पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करके ये ज़रूर बताएँ कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए करेले का अचार बनाना शुरू करते हैं बिल्कुल ही अलग तरीके से। तो देखिए ये सारी सामग्री हमने इकट्ठा कर ली है और हम आपको एक एक करके बताएंगे कि हमने इसमें क्या-क्या इस्तेमाल किया है। तो हमने आधा किलो करेला ले लिया, जिसको हमने अच्छे से धो के और ऊपर से इसका छिलका छील के निकाल दिया है। और हल्दी का पाउडर हम ले लेंगे, नमक ले लेंगे स्वाद के अनुसार, और कच्चे आम हम ले लेंगे मसाले में मिलाने के लिए, और हींग ले लेंगे थोड़ा सा, जो कि अचार में बहुत ज़रूरी होता है। सरसों का तेल ले लेंगे और मसाले, मसालों में हमने कलौंजी एक चम्मच लिया है, करीब तीन चम्मच के करीब हमने सौंफ लिया है, और 100 ग्राम से ऊपर है ये, कम से कम 150 ग्राम हमने धनिया ले लिया है, एक चम्मच मेथी है और एक चम्मच जीरा है और आठ दस। तो सबसे पहले हम करेले को उबाल लेंगे। तो हम इसको पानी में डायरेक्ट नहीं उबालेंगे, हम पानी रख देंगे और ऊपर से हम छलनी रख देंगे और इसके ऊपर हम करेले को रख के और इसको उबालेंगे। तो इसके ऊपर हम सारे करेले रख देंगे। करेले को हमने अच्छे से धुल के और छील लिया था ऊपर से, तो छिलका निकालने से इसका थोड़ा कड़वाहट कम हो जाता है। अब हम इसको ढक देंगे और उबलने देंगे। तो देखिए करेला हमारा अब उबल गया है और आप ऐसे चक्कू से देख सकते हैं, देखिए एकदम उबल गया है। अब हम इसको उतार लेंगे गैस से। तो इसको हम नीचे उतार लेंगे और अब इसको हम ठंडा होने देंगे, तब तक हम मसाले भून लेंगे, क्योंकि मसाले हमको भून भून के उसके बाद ही पीसना है। तो हम एक पैन रख देंगे और उसमें हम सबसे पहले धनिया डालेंगे। जब धनिया हमारा हल्का सा भून जाएगा तब हम उसमें बाकी सारे मसाले डालेंगे, बस ज़्यादा नहीं, कम से कम एक मिनट के लिए। तो इसको हम थोड़ा सा चला के भून लेंगे हल्का सा और अब हम सारे मसाले इसमें डाल देंगे। अचार में कभी भी अगर आप बनाते हैं अचार तो मसाले को भूनना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो आपका अचार टिकेगा नहीं, ख़राब हो जाएगा।
तो अब हमारे मसाले भुन गए हैं और इसको हम ठंडा होने देंगे। और करेला हमारा ठंडा हो गया है तो हम इसको बीच से फाड़ के और चीरा लगा के इसके हम सारे बीज निकाल देंगे। करेले को हम खाली कर देंगे। तो अचार तो बहुत तरीके से बनता है, लेकिन अगर इस तरीके से बनाया जाए तो पूरे साल हम इसको भरवा करेले के जैसे खा सकते हैं। और कभी भी मेरा मन किया तो अगर हम बना नहीं सकते तो तुरंत हम जार से निकाल के इसको खा सकते हैं। तो देखिए सारे बीज हमने निकाल लिया है और अब हम इसमें करेले में थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा नमक इसमें हम डाल के और मिक्स करेंगे। सारे करेलों में हम हाथ से अच्छे से मिला देंगे। तो इसको हम हाथों की सहायता से अच्छे से पूरे करेले में हम मिक्स कर देंगे। हमने अचार पहले से बना लिया है, बस आधा किलो का हम बना रहे हैं ताकि हम आपको बता सकें। तो देखिए हम अच्छी तरह से इसको नमक और हल्दी सारे करेले में हम मिक्स कर देंगे। और उसके बाद हम जब तक वो उसमें मिक्स हो रहा है तब तक हम मसाले तैयार कर लेंगे। तो मसाले को मिक्सी जार में डाल देंगे और इसको हम पीस लेंगे। तो देखिए मसाला हमारा पिस गया है और अब हम सारे मसाले एक में मिक्स करेंगे। तो एक प्लेट में हम मसाले को निकाल लेंगे मिक्सर से और उसमें हम बाकी सारी सामग्री ऐड करेंगे। तो उसमें हम थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और हींग डाल देंगे हम। हींग तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है अचार में। अब हम नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। और ये कच्चे आम को हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया है छिल के, उसको भी मिक्स कर देंगे। सारे मसाले हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो देखिए हमारे मसाले अब मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल ऐड कर देंगे, क्योंकि मसालों में नमी ज़रूरी है, तो उसको भी हम मिक्स कर देंगे। तो अगर आप इस तरह से बनाते हैं करेले का अचार तो आपको साल में कभी भी अगर भरवा करेला खाने का मन किया तो आप तुरंत तो बना नहीं सकते, लेकिन जार से तुरंत निकाल के खा तो सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि मसाले को करेले में भर के रखेंगे। एक एक करेला हम उठाएँगे और थोड़ा थोड़ा मसाला हम हाथों से भरते जाएँगे। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हम भरवा करेला बनाते हैं, तो इसी तरह हम सारे करेले भर देंगे मसालों से।
तो एक एक करके हम सारे मस, सारे करेले भर के रखते जाएँगे। और अगर आपका करेला बड़ा हो तो बीच से आधा कर दीजिए। और आप कोशिश करिए कि करेले छोटे छोटे ही ले आएँ अचार बनाने के लिए। तो देखिए सारे करेले हमने भर के रख लिया है और अब हम इसको इसी तरह से धूप में सुखाएँगे अच्छे से। तो देखिए करेला हमारा अब सूख गया है। अब हम इसको आगे इसका प्रिपरेशन करेंगे। तो हमने क्या किया, सरसों का तेल हमने अच्छे से गर्म करके ठंडा कर लिया है और अब हम इसको जार में भरेंगे। तो हम एक एक करेला उठाएँगे और अच्छे से तेल में डुबो के और जार में रखते जाएँगे। तो सारे करेले को आप इसी तरह से जार में भर दीजिए और उसके बाद जो बचा हुआ तेल है उसको भी डाल दीजिए और थोड़ा तेल और आप गरम करके और ठंडा करके इसमें डाल दीजिए और उसके बाद करेले को हम करीब आठ से दस दिन तक अच्छे से हम धूप में इसको पकने के लिए रखेंगे, तभी हमारा अचार पूरे साल टिकेगा। तो हम इसको देखिए हमारा अचार तैयार हो गया। अब हम इसको इसी तरह से धूप में सुखाएँगे रोज़ करीब आठ से दस दिन तक। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे एक बार ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।